हेलो, नमस्कार दोस्तों। RanBIR KAPOOR RanBIR KAPOOR के पास वो मास ऑडियंस उतनी ज़्यादा नहीं है। RanBIR KAPOOR की जब भी movies रिलीज़ होती है तो एक मैच्योर ऑडियंस उनकी movies को देखने के लिए जाती है। अगर हम बात करें तो बहुत कम movies ऐसी हैं जो कि उनकी मास मसाला movies हैं, एक्शन movies हैं। अब जब वो मूवी करने वाले हैं तो एक ऐसी मूवी लेकर के आने वाले हैं जिसका बजट बहुत ही बड़ा है, वीएफएक्स ज़बरदस्त देखने को मिलेंगे और आप कह सकते हैं बॉलीवुड की सबसे अभी तक की जितनी भी बॉलीवुड में movies बनी है सबसे बड़ा बजट इसी मूवी का होने वाला है। मैं बात कर रहा हूँ ब्रह्मास्त्र मूवी की। BRAHMAStra TeaserReview रिलीज़ हुआ हाल ही में, एक आप कह सकते हैं इंटरनेट को हिला देने वाला एक टीज़र पोस्टर भी रिलीज़ हुआ। इस टीज़र को देख के, इन पोस्टर्स को देख के मैं इतना ही कह सकता हूँ कि Aya mukharji ने अपना जो एक विज़न जो स्टोरी को लेकर के रखा है वो टीज़र में भरपूर दिखाने की कोशिश की है। इस टीज़र में वो ये भी दिखाना चाहते हैं कि हम कुछ हटकर कर रहे हैं। रेगुलर सुपर हीरो मूवी नहीं होने वाली, रेगुलर एक्शन मूवी नहीं होने वाली। RanBIR KAPOOR को एक मॉडर्न लुक में हमें इस पोस्टर में हम देखने को मिलता है। एक हाथ में उनके त्रिशूल और पीछे आप देख सकते हैं बड़ी सी जायंट से एक परछाई आप कह लें या फिर एक आप कह सकते हैं शिव जी की आपको एक दिखाई दे रहा है जिनके हाथ में त्रिशूल भी है। ये आपको किससे इंस्पायर लग रहा है आप समझ ही गए होंगे, ये तो आप जानते होंगे बाहुबली। तो बाहुबली ने सभी डायरेक्टर्स को, एक्टर्स को बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया है और क्रेडिट एस एस राजामौली को जाता है। आप कभी भी उम्मीद नहीं कर सकते थे कि बॉलीवुड में बढ़ चढ़ के आ, इस तरह से शिव जी या फिर आप कह सकते हैं डायरेक्ट अगर मैं कहूँ तो हिंदुइज़्म को लेकर के, उनके भगवान को लेकर के, ऐसे उनके रेफरेंस पॉजिटिव वे में रेफरेंस दे करके कोई movies वगैरह बनाई जाएगी और वो भी इतने बड़े स्केल में। लेकिन जब से साउथ की movies बॉलीवुड में आई और आपको पता है साउथ में कोई ऐसा नहीं है जैसे कि बॉलीवुड में माना जाता है, अगर आप ज़्यादातर शिव जी भगवान इस तरह की बातें कर रहे हो तो क्लास आपको उस मैच्योर क्लास का नहीं माना जाता। आ, लेकिन अब वो चेंज हो हो रहा है धीरे धीरे। बॉलीवुड में खुल कर के ऐसे म्यूज़िक बन रहे हैं जिसमें खुलेआम भगवान के बारे में बातें हो रही हों, चाहे वो शिव जी हो, हनुमान हो या और चीज़ें हों।
ब्रह्मास्त्र जैसी बड़ी बड़ी movies बन रही है, जो अभी तक हम साउथ की मूवी में देखते थे और मिस करते थे कि मतलब जिस तरह से हमें मज़ा साउथ की movies देखने में आता है, चाहे वो डब्ड मूवी ही क्यों ना हो, वो बॉलीवुड में नहीं आ पाता। तो एक मिसिंग जो फैक्टर रहता था ना, वो एक रियलिटी टच का रहता था। इंडिया में कितने लोग ऐसे हैं जो कि हाई फाई जूते, हाई फाई शर्ट और हाई फाई पैंट पहन के आ, आना जाना जिनका होता है, बहुत कम। लेकिन अगर हम देखें तो बॉलीवुड में इस पे ज़्यादा जोर दिया जाता था। लेकिन जब साउथ में movies चली, लोगों ने वो देखनी पसंद की, तो एक वो अपना टच आया, लोगों ने साउथ movies बहुत ज़्यादा पसंद की। यहाँ तक कितनी पसंद की कि अब साउथ की मूवी जब थिएटर्स में और रिलीज़ होती है हिंदी डब्ड वर्जन में तो ज़बरदस्त ब्लॉकबस्टर होती है। तो कहने के बॉलीवुड भी उससे इंस्पायर हुआ और बॉलीवुड ने भी सोचा कि भाई चलिए हम भी कुछ ऐसा बनाने की कोशिश करते हैं, हम भी अपना बजट थोड़ा बड़ा करते हैं, हम भी जो एक रियलिटी टच है उस उसे देने की कोशिश करते हैं। अभी तक रियलिटी टच वाली मूवी जितनी भी बन रही थी वो छोटे बजट की बन रही थी, जिसमें मेनली लीडिंग रोल में आयुष्मान खुराना जैसे आर्टिस्ट थे, विकी कौशल या फिर अगर आप कह लें नवाजुद्दीन सिद्दीक, तो यही सब इन वो movies कर रहे थे। लेकिन कोई बड़ी बजट की या कोई पैसा बड़ा बॉलीवुड का सुपरस्टार उस तरह से movies नहीं कर रहा था। लेकिन खुशी से इस बात की है कि चलिए अब बॉलीवुड ने भी कुछ नया सोचा। अब नंबर दो बात कि ये टीज़र देख के आप ये मत सोच लीजिए कि जिस तरह से इसमें वीएफएक्स देखने को मिले हैं वो आपको इतनी बड़ी दो या तीन घंटे की मूवी में इतने ही ज़बरदस्त वीएफएक्स देखने को मिलेंगे, वो भी इतनी बड़ी स्क्रीन पे। अगर ऐसा होता है तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन मुझे अभी भी डाउट है वीएफएक्स को लेकर के कहीं ना कहीं जो आपने रजनीकांत, सुपरस्टार रजनीकांत की मूवी देखी होगी रोबो टू पॉइंट ओ, उस तरह से ये मैच कर पाएगी नहीं कर पाएगी, थोड़ा डाउट है। या फिर बाहुबली जैसा लेवल पे भी अगर आ पाए तो बड़ी बात होगी। और अगर हम बात करें एक्टिंग की, जैसे मैंने कहा RANBIR KAPOOR को हमने कभी भी एक्शन अवतार में नहीं देखा है, तो पहली बार हमें वो वो देखने को मिलेंगे इस बड़े अवतार में और एक बड़ी बजट की मूवी में। वो देखना कैसा होता है वो भी इंटरेस्टिंग रहेगा। सबसे बड़ी बात आप कह सकते हैं सदी के महानायक Amitabh Bachchan भी इस मूवी में होंगे। तो जब किसी मूवी में Amitabh Bachchan जैसे बड़ा स्टार है तो उस मूवी के लिए एक एक्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हम खुद ही सोच लेते हैं कि चलिए कुछ ना कुछ अच्छा तो देखने को मिलेगा।
इसमें Alia Bhatt भी है, मेन किरदार में है, फीमेल लीडिंग एक्ट्रेस, तो वो भी काफ़ी टैलेंटेड है, एक्-, एक्टिंग उनकी भी लाजवाब है। इस मूवी में कैसे देखने को मिलेगी, उनका भी लुक, क्या कोई सुपर पावर उनके पास भी है, वो देखना इंटरेस्टिंग है। आप मुझे बताएं अगर आपने टीज़र देख लिया है, आपको वो टीज़र कैसा लगा, इस मूवी से आपको कितनी उम्मीदें हैं, आ, और आपको क्या लगता है क्या ये बाहुबली जैसी बड़ी मूवी, रोबोट 2.0 जैसी बड़ी बड़ी movies जो कि साउथ में बन चुकी है, हिट हो चुकी है, क्या उनको ये टक्कर दे पाएगी या फिर नहीं? सब्सक्राइब करें लेटेस्ट update जानने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।